कि नमस्कार उसले साहर में सुंद्रेकी बात कर रहे तह तो पास्चातें सुंद्रे के ऊपर स्टाकी दीर के सहते की शोंद्रिय शॉष्ट के चर्चा करते हुए ये बात सामना आई थी कि वह पर्ट्यक्ष को याधार मान कर इंद्रिय जन्त जो भी अनुभव होते इन को अधार मानते हुए अपने सौंद्रिय विवेचना करते हैं लेकिन पूर्वी सॉंद्रे सास्त्र में या भारतिय सॉंद्रे सास्त्र में अपन बात करें तो सॉंद्रे जैसा शब्द हमारे यहां नहीं था सॉंद्रे का पर्योग उसके लिए अधेयों युदिध नेने बाद में कहीं जाकर ही है सभ्ण रिंख रहां इसके मुने करेंगे , तो इसके बारे में विस्विज नेति गदेंगे लेकिन इसकी जो प्रिफेस है पुरू प्रस्टी का है उस पर चर्चा करते हुए ये बात सामने रखी जाने चाहिए कि बारतिय जीवन मुल्य जो क्या थे पास चाहते जीवन मुल्य जहां भोतिक वादी और प्रत्यक्स को जहां मैं तो देता था और भोगवादी द्रस्टी को ज्यादा मैं तो देता था वहीं पूर्वी जो जीवन मुल्य थे वो उससे बिल्कुल भिन थे पूर्वी या पूर्वी की जगे मैं बारतिय शब्द परियोग कर रहा हूं क्योंकि आपके पाटे करा में बारतिय जीवन पद्दति के अंदर चाहिए कैसे भी काम हो किसी भी छित्र का काम हो जीवन के चार पुरुशार्थ हमाने गए किया है आप सब कोभी कि यह जान करी होगी हूं कि विवग्पुरुशार्थ के रहे हैं अर्थ दर्व काम और मौक्ष है हुआ हो यह अंतिम पुरुशारत है वो था मोक्ष और मोक्ष की स्थती ज्ञान के द्वारा तपश्या के द्वारा ज्ञान के द्वारा बक्ति के द्वारा या कलाओं के द्वारा किस परकार प्राप्त की जाती है वही आगे जाकर हमें आनंद देती है आनन्द से जो बाव मन में उत्पन होता है जिसे प्रेम का बाव है बक्ति का बाव है यह मूलता है आनन्द को ही हमारे अंदर तुद बुद करते हैं और यही आनन्द अपनी क्रम बदता के साथ आगे बढ़ते हैं तो परमानन्द में बदल जाता है और परमानन्द हमारे मोक का एक प्रकार है अगर हम उस परम आनंद को प्राप्त कर लेते हैं तो हमारा जीवन मौक्स की तरफ आगे बढ़ जाता है तो यह तो एक कॉंसेप्ट था एक दर्सन था जो बार्ति जीवन मुल्य जिसके आदार पर बार्ति जीवन मुल्य चल रहा था लेकिन कला की द्रीश्टी सागर बात करें तो पास्चाजते कला और पूर्वी कलाओं का अगर अध्यन करें को दोनों के अंदर वेसिक फर्क भी था कि आधे चाहें आप अजनता से लेकर आब तक की अधिनिक काल से पुरु से पूरतक की कलाओं के बारे आज़ा करेंगे कैज나 ना के वीती चित्रों अब्रंस शैली के पौति चित्रों चाहे बाटी लगुचित्र परंपरा ईश्में पहाड़ी मुगल कि राजस्तानी है यह जितने भी शैलिया लगुचित्र शैलिया थि इन outright बात तो इन सब में एक बात बिल्कुल समान रूप से पाई जाती है वो है उनकी समुदाइक चेक्रा यहां किसी व्यक्ति को इतना महत्व नहीं दें यहां व्यक्ति को महत्व दें कला भी उनके लिए आजीव आजीवी का चलाने का साधन सामयने इस्तर पर रही होगी लेकिन कला क परती जो उनका समर्पन था वह समर्पन किसी अन्य चीज का मोताज नहीं था वो उनकी मन की बावना थी जो कला के परती वह फून रूप से समर्पित तो जहां कला के परती समर्पन की बात आती है तो वहां कला में तो हो जाती है कलाकार में नहीं होता आपना देखा होगा ग्याजन्ता के चित्रों में कहीं भी कलाकार का कोई जीक्र नहीं है जैन सेली में अन्यकों सैकड़ों पहुती चित्र बनाए गए लेकिन उसमें किसी कलाकार का विशी सुरूप से उल्लेख नहीं मिलते हैं तो गलाबी एक सामुदाइक कार्य के साथ में सामुदाइक विदी के साथ में आगे बढ़ रही थी और यही हमारे जीवन का मूल्य भी था हम सामुदाइक सोच को लेकर आगे बढ़ रहे थे समरपन को लेकर आगे बढ़ रहे थे और दूसरी बात जिन कलाओं का मैंने जिक् अपबरंश लगुचित्र परंपरा इसमें कहीं भी किसी व्यक्ति का परिचायक चेहरा चित्र आपको नहीं मिलें जितने भी पैंटिंग्स बनी हैं चाहे वो अजनता की वाल पैंटिंग्स हो चाहे वो अपब्रंश शेली वी चित्र हो जेन माविर स्वामी के जीवन से सम्मन देती चित्र हो चाहे लगू चित्र सेली के अंदर अनेक नाना विश्यों को लेकर चित्र बनाएगे जिसमों कुष्टी मार गिरादा और क्रिश्न को लेकर बहुत चित्र बने रितु संगार को लेकर रितु वणन को लेकर बहुत चित्र बने बारा मासा को लेकर बहुत चित्र बने नायक न विल्दारिच सहली के अंदर वो चत引τα geri जैनि कि हम किसी Чभी की विशेष को मेतो नहीं देते हैं किimize एक मुल्य कि हम अपने किशी विशेष नहीं करते हैं किसी विशेष को मैफों नहीं देते हैं, ऌने हम हमारा जीवन मुल्य इसके आधार पर हम जीवन जी रहे थे हमारी कलाइश भी कुंकि आगे बढ़ रही थे। और जहां आध्यात्म की बात आती है जहां अ मान अथा की बात आती है तो हमारा जो सारा जो द्रस्टी कुन था वह मानो कल्यान के लिए था जाय वो कोई कार्य हो उसका अंतिम जैसे चार पुरसात की आरंब में महाद बात कि तो तो आउकक किवहल्य स्वयम्न का अनंद मोक््षे नहीं प्रेड़ मेंशा प्रयाश हे रहता था कि सभी उस अनंद को दोगे उस प्रमानन्द को प्राप्त करें और जीवन को सार्थक करें विए कल्यान का बाव हमारे हर काडे के साथ में जुड़ा रहा और यही कल्यान का बाव हमारी कला के साथ में भी जुड़ा तो जहां जीवन मुल्यों की बात होती है तो वहां प्रिश्टिकॉण भी बदल जाता है प्रिश्टिकॉण बदलने का तर्थ पर हिए हुआ कि हमारी जो अवधारना है हमारा जो नजरिया है किसी चीज को स्रजित करने का उसको आगे बढ़ाने का वो किसी और से भिन्न हो सकता है यहां पास चाति है और गूरु की आपस करते हैं तो मेन पास्चाति की चर्चा करते हुए काता कि वह प्रतेक्स को जबादा मेहतुत देते हैं जबकि उनके लिए परितिक्षly प्रमान हैं और भारतिया अध्यात्म चिंतन में अगर देखें तो प्रतिया दर्सन को आप थोड़ा सा फिरूची रखते हो और पढ़ते हो तो वहां अपनी निर्नेक तक पहुंचने के लिए किसी बात को पर्मानित करने के लिए अन्या दूसरे साधन भी है जिसमें लोजिक है जैसे त परत है तरक एक ऐसा माध्य में एक जीसमें रोव फिर मेंतर दूसरा अमनें है जो चीजंडानर दूसरे इस प्राइब मेसे प्राप्त किए पिए वह अपकी एक कि कि सुछी चीज करने कि याप इंड़ा यह स्में उन्नत करता है एस आप्सूरुती हियानी कि हम अपने जो पूरू में हमारे जो चिंतक हुए हैं या हमारे जो पूर्वज हुए हैं उनकी कई जो बात चली आ रही है ज्ञान चला आ रहा है उनको हम शुरूती के आदार पर भी अपने निर्ने का आदार बनाते हैं और परत्यक्स बिल्कुल अंतिम श्रिनी में आती है तो हमारे जो ज सॉंद्रे तारनाय जो थी उसके आंदर बहुतिक सॉंद्रे गहं रूब गभ सॉंद्रे कि ने भीये अमारे हुग्तिक पतुम भीयों रूग्व मेहतो दिया। हमारे यह वेक्टितम ग्याय हखे जितनी हैं जो कि पूर्वी साहिते में या बारत के प्राचेन साहिते में अगर भूवना चाहें कि भी सौंद्रे कहां प्रयुक्त हुआ है तो सौंद्रे जैसा सब्द पूरु में कहीं दिशेश मिलता नहीं है वैदिक और वैदेतर साहिते में पूर्वी अवदाना के अंदर जो सौंदरिय है वो रस शब्द को लेकर सारी अवदाना और विशलेशन और चलते हैं यानि जो सौंदरिय मनना जारा है पास्चाने में पूर्वी अवदानां में उसको रस कहा जाता है और इसके बारे में बड़े विस्तार से लिखा है अगर वेदिक यूग की भी अपन इस पर चर्चा करें तो सौंदरे से समानार तक शब्द जरूर मिल जाएंगे लेकिन सौंदरे जैसा सब्द में नहीं मिलेगा जैसे चारू है कई जगाया है रूचिर है रणू है पेसच है वल्ग है यह जो सारे शब्द थे यह सारे शब् दो परकार की जैसे अब आया सवंदर्य को अभिलक्सित करना वाले शब्दों की अपनी है जैसे अगनिसोकित हिंद्रक्त यह जो इतना विसुट है उसके अंदर इन शब्दों सोंदर्य के प्रयोग भी ने के लिए जैसे शमता है प्रकास चमक सुश्ण में शूबण सोब सब्सक्राइब करने के लिए और अगर सास्त्र परंपरा में देखें तो सास्त्र परंपरा के अंदर जो अलंकार सास्त्र संपर्दाय उसमें अचित्य जो संपर्दाय वह संद्र को लेकर अधिक बात करें अब यह जो शब्द आपके सामना है सास्त्र और संपर्दाय थोड़ा सा आपके लिए अंबिग्यों सकते हैं लेकिन हमारे जो रिशी परंपराइं थी तो वह किसी भी विशेव को लेकर जैस कर्वा वैसे वक रोक्ति की बात कर रहे तो पूरा एक रिशी परंपरा रिश्ी कुल था जो क्यूँच पूरा का पूरा वो वक्रॉकति को लेकर करता था जिसको वक्रोक्ति संपर्दाय系 आ आ गया दैसे यौचेत्य संपर्दाय तो यह जो अलग-अलग करता है रिशी परतंतर गुष्व के अंदर जो जयान किया जाता था रुंगे परपगर थी उसके अनुशार अगर बात करें तो व्यार यह को का अदर कि िक को रूप ngay जो ज्यादा तर सुंदरी की बात करता है और अगर वेडिक साइटे में देखें तो पुनिशद के जैसे अगनी और इंदर का जो सुक्त हैं उन सुक्तों के अंदर एक शब्द आया है सुनर का मतलब मान सकते हैं कि वह सुनर के करीबी रहा है जैसे सुनर सब्द की जो विद् सुस्टक नंदियती सुंदर सु संगठित है और हमारे मन को अनन्दित करता है यह लग बग उनके समानारती है लेकिन सुक्त शाहिति वेदितर में बहुत पीछे का साहिति है अगर वेदितर साहितिय की या वेदिक शाहितिय की अपन बात करें तो एक सामान्य चर्चा जैस मंत्रों का समु होता है वह सहिंत हुए सफता है और आप लोगों को अगर थोड़ा बहूत जानकार में कौषर तो जindruck को नीद हैं कि इस वहां इनमों तो मंत्रों के जो समु है, फिर मंत्रों की व्याक्षें की हुई है, कुछ ग्रहस्त लोगों के लिए, तो वो ब्रामन ग्रंथों में आती है, जो प्राकर्तिक शक्तियां, जितने भी संसार के अंदर प्राकर्तिक शक्तियां हैं, उनको प्राकर्तिक शक्तियों को क्गान किया जाता है जो अंदर अरन्य गरंथ जो है वल्टियों के लिए पर अध्यात्मिक महित्व स्थापति किया जाता है अध्यात्मि podr your